पहला केस क्या कहता है बेटा? If partnership deed is silent about interest on capital then no interest on capital will be provided to any partner. क्या कह रहा है, सुनो ध्यान से। Provisions related to interest on capital, provisions related to interest on capital. हम बात कर रहे हैं बेटा कि अगर interest on capital से रिलेटेड प्रोविजंस की बात करें तो वहां पर क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जो अप्लाई हो जाती है। पार्टनरशिप एक्ट 1932 जो हमें बताता है कि interest on capital अगर आपको देना है तो ये प्रोविजंस, ये रूल्स आपको देखने ही पड़ेंगे। नॉर्मल प्रोविजन क्या कहता है कि पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है तो चुपचाप दे दो, यही होता है ना भाई। पार्टनरशिप डीड या क्वेश्चन में हमें जब interest on capital के बारे में लिखा हुआ मिलता है तो हम interest on capital दे देते हैं ना पार्टनर को। लेकिन अगर उसके साथ कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस बन जाए, कुछ स्पेशल कंडीशंस लग जाए, तो वहां पर कैसे कैलकुलेट करेंगे हम interest on capital, वो समझना है, ठीक है। तो पहला प्रोविजन है if partnership deed is silent about interest on capital then no interest on capital will be provided to any of the partner, ठीक है। अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है, अच्छा पार्टनरशिप डीड साइलेंट है कहने का मतलब क्या है, यहां पर दो बातें हैं, या तो पार्टनरशिप डीड बनाई ही नहीं गई, या फिर पार्टनरशिप डीड बनाई लेकिन interest on capital के बारे में कुछ भी नहीं लिखा। दोनों ही चीजें इस पॉइंट में कवर है। पार्टनरशिप डीड नहीं बनाई तो भी, और पार्टनरशिप डीड बनाई पर interest on capital के बारे में नहीं लिखा हुआ पार्टनरशिप डीड में, तो भी हमें कोई interest on capital नहीं देना है किसी पार्टनर को। पहला प्रोविजन क्लियर है या नहीं है? समझ में आ गया? सिंपल सी बात है, partnership deed is silent about interest on capital then no interest on capital will be provided to any of the partner. Clear हुआ या नहीं हुआ? अब चाहे पार्टनरशिप डीड बनाई है या नहीं बनाई, interest on capital के बारे में नहीं लिखा हुआ तो किसी पार्टनर को कोई interest on capital नहीं दिया जाएगा। Provision number two, provision number two, provision number two क्या कहता है सुनिएगा। If partnership deed provides interest on capital then only in case of profit, only in case of profit interest on capital will be provided. Interest on capital.
Clear? Provision number 2 क्या कहता है बेटा? If partnership deeds provides interest on capital then only in case of profit, only in case of profit interest on capital will be provide, provided. ठीक है, क्या कह रहा है कि पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है, पार्टनरशिप डीड में क्या लिखा हुआ है कि interest on capital देना है। पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है कि interest on capital देना है, तो कब देंगे बेटा? जब प्रॉफिट होगा। जब अगर कम, अ, फर्म को लॉस हो गया तो interest on capital नहीं देना, चाहे लिखा हुआ है तब भी नहीं देना। बात समझ में आई या नहीं आई? दोनों प्रोविजन समझ में आ गए। पहला प्रोविजन क्या कह रहा था कि भाई पार्टनरशिप डीड बनाई नहीं, या फिर पार्टनरशिप डीड बनाई पर interest on capital के बारे में नहीं लिखा, तो कोई interest on capital नहीं देना। दूसरा प्रोविजन क्या कह रहा है कि पार्टनरशिप डीड है, पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ भी है interest on capital देना है, लेकिन कब देंगे? जब प्रॉफिट होगा। अगर फर्म को प्रॉफिट नहीं हुआ या फर्म को लॉस हुआ तो कोई interest on capital. दो प्रोविजन क्लियर हुए या नहीं हुए? समझ में आ गया? Provision number 3, provision number 3, if partnership deed में तो मेंशन है ही, अब ये तो नॉर्मल सा पॉइंट है, ठीक है, पार्टनरशिप डीड में मेंशन है interest on capital. If interest on capital is more than profit available, then profit will be distributed in interest on capital ratio. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी बनेगा, ठीक है। लिखा हुआ है पार्टनरशिप डीड में कि interest on capital देना है, प्रॉफिट होगा तभी देंगे ना, पता है ना। लेकिन मान लो अगर प्रॉफिट हुआ पर कम हुआ, प्रॉफिट हुआ लेकिन interest on capital ज्यादा बन रहा है, प्रॉफिट हमारा कम है, तो क्या हम प्रॉफिट से ज्यादा दे सकते हैं? नहीं दे सकते। तो कितना दे सकते हैं? Maximum to maximum profit available तक, है या नहीं है? तो वो प्रॉफिट में से दिया जाएगा, उस प्रॉफिट को ही बांट दिया जाएगा interest on capital के रूप में, किसमें? पार्टनर्स में। अब लड़ाई झगड़ा हो जाएगा कि भाई किसको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, प्रॉफिट में जो बंटवारा हो रहा है वो कितना कितना हो रहा है इंटरेस्ट के लिए। तो बेटा वहां पर सीधा सीधा बोला गया कि interest on capital निकालो, उसका रेशो बना लो, उस रेशो में प्रॉफिट को डिवाइड कर दो, लड़ाई झगड़ा ही खत्म। समझ में आ गया? तो ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी बनेगा कि अगर interest on capital ज्यादा है प्रॉफिट से तो प्रॉफिट को किस रेशो में बांटा जाएगा? Interest on capital के रेशो में। किसमें? Interest on capital के रेशो में। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया कि, अ, अब provision number fourth, प्रोविजन नंबर फोर्थ क्या कहता है सुनिएगा। If interest on capital is to be considered as charge on profit, charge on profit या फिर चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, दोनों का मतलब एक ही है, then interest on capital will be provided even firm occurs a loss. Simple. Fourth provision क्या कहता है बेटा कि अगर interest on capital को क्या कंसीडर किया गया है, चार्ज ऑन प्रॉफिट या चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, तो बेटा interest on capital देना ही देना है, चाहे फर्म को लॉस हो, प्रॉफिट हो, कम प्रॉफिट हो, ज्यादा प्रॉफिट हो, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर? दोबारा, अगर लिखा हुआ है कि भाई पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है कि interest on capital देना है, बस इतना लिखा हुआ है, तो हमें शुरुआत के तीन प्रोविजन लगाने हैं। देखना है क्या interest on capital के बारे में कहा गया है, अगर नहीं कहा गया तो कोई इंटरेस्ट नहीं देना, कहा गया है तो कब देना है, जब प्रॉफिट होगा, और कहा गया है देना है, प्रॉफिट हो, होगा तब देंगे, प्रॉफिट हुआ है लेकिन कम हुआ है, interest on capital ज्यादा है तो कितना देंगे, जो प्रॉफिट अवेलेबल है बस उतने तक ही, उससे ज्यादा नहीं दे पाएंगे, उससे ज्यादा देंगे तो लॉस हो जाएगा, और लॉस के केस में तो interest on capital देना ही नहीं होता। बात समझ में आई या नहीं आई? फोर्थ प्रोविजन क्या कहता है कि interest on capital देना है और interest on capital को चार्ज ऑन प्रॉफिट या चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट मानना है। तो बेटा कुछ भी नहीं सोचना आपको, interest on capital देना ही देना है, चाहे फर्म को लॉस हो, प्रॉफिट हो, कम प्रॉफिट हो, ज्यादा प्रॉफिट हो, कुछ भी नहीं, ठीक है, आपको interest on capital देना ही देना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर? चलो बेटा इसी में आपको दो चीजें और समझा देता हूं, ध्यान से सुनना। दो चीजें समझा देता हूं, ध्यान से सुनना। सुनो, एक होता है एप्रोप्रिएशन, एक क्या होता है, और एक होता है चार्ज। एक होता है एप्रोप्रिएशन और एक क्या होता है चार्ज। बेटा चार्ज कहने का मतलब क्या है? चार्ज कहने का मतलब है चाहे फिर प्रॉफिट हो या लॉस हो, चाहे फिर प्रॉफिट हो या लॉस हो, आपको वो खर्चा करना ही पड़ेगा, वो चीज आपको प्रोवाइड करनी ही पड़ेगी। तो जब भी चार्ज की बात आएगी, जब भी चार्ज की बात आएगी, कोई भी चीज ऐसी है जो चार्ज वाली है, तो उसका ट्रीटमेंट हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में होता है। कहां होता है बेटा? प्रॉफिट, ना कि प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन। समझ में आया कि नहीं आया? उसका ट्रीटमेंट कहां करेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। कहां करेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। और जो चीजें एप्रोप्रिएशन वाली है, एप्रोप्रिएशन का मतलब क्या है? बंटवारा, प्रॉफिट वगैरह का बंटवारा, तो उनका ट्रीटमेंट कहां होगा? Profit and loss appropriation account में। समझ में आ गया कि नहीं आया? क्लियर है? अब सीधा क्वेश्चन पे आ जाएं। समझ में आ गया? चारों प्रोविजन समझ में आ गए? चलो जी <coughs> देखिए जी, एप्रोप्रिएशन और चार्ज दो चीजें होती है। एप्रोप्रिएशन का मतलब है प्रॉफिट वगैरह का बंटवारा, तो उसका ट्रीटमेंट कहाँ होगा? प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में। कहाँ होगा? Profit and loss. और जो चार्ज वाली चीजें होती है उनका ट्रीटमेंट हमेशा पीएनएल अकाउंट में होता है। कहाँ होता है? पीएनएल अकाउंट में। क्लियर? क्योंकि वो आपको देनी ही देनी है, ठीक है, लाभों का बंटवारा नहीं है वो, वो आपको देनी ही देनी है, लाभों से पहले, बंटवारे से पहले वाली चीजें, ठीक है। चलिए जी, तो अब आ जाते हैं बेटा हमारे क्वेश्चन पर। आपकी बुक में इलस्ट्रेशन नंबर 35 है, HOTS, high order thinking skill question. सुनो क्या कह रहा है, सुनिएगा ध्यान से। ए और B are partners sharing the profit and losses in the ratio of three ratio two. A और बी दो पार्टनर है बेटा, थ्री रेशो टू में बांटते हैं। उनकी capital है 2 लाख रुपए और 1 लाख रुपए रिस्पेक्टिवली। रिस्पेक्टिवली कहने का मतलब क्या है? मतलब जिसका नाम पहले है, अमाउंट में पहले वाला उसका। तो बेटा ए का, ए का capital का बैलेंस अगर मैं पूछूं तो कितना है? 2 लाख। और बी की capital का बैलेंस समझ में आ गया, ए की capital कितनी है? 2 लाख, बी की capital, प्रॉफिट को किस हिसाब से बांटते हैं? थ्री रेशो टू में। समझ में आ गया क्या? चलो जी आगे देखो, कह रहा है show the distribution of the profit in each of the following alternative cases. आपको केसेस बताए हैं अलग-अलग कंडीशंस के हिसाब से, और आपसे पूछा गया है कि आप हमें बता दो कि इनका ट्रीटमेंट किस तरीके से करोगे, आप हमें बता दो इनका ट्रीटमेंट किस तरीके से करोगे, प्रॉफिट को किस हिसाब से बांटोगे। जो अभी आपने चार प्रोविजन पढ़े ना बेटा, वही अप्लाई होगा, कुछ भी नहीं है। देखो case number first, case number क्या कह रहा है सुनो, case number first, if partnership deed is silent, if partnership deed is to the interest on capital, किसके बारे में साइलेंट है बेटा? interest on capital के। और प्रॉफिट कितना हुआ फर्म को? 50,000। प्रॉफिट कितना हुआ मुझे बताओ, क्या interest on capital दिया जाएगा? बोलो क्यों दिया जाएगा? पार्टनरशिप डीड साइलेंट है, interest on capital के बारे में कुछ कहा ही नहीं गया, तो क्या interest on capital दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं आया? तो case number one, case number one का सॉल्यूशन देखो फटाफट। अच्छा, यहां पर हमें पीएनएल अकाउंट बनाना पड़ेगा या पीएनएल अप्रोप्रिएशन बनाना पड़ेगा? बताओ कौन सा बनाना पड़ेगा? पीएनएल अप्रोप्रिएशन। क्यों? क्योंकि हम प्रॉफिट को तो बांटोगे ना भाई, क्या प्रॉफिट को छोड़ दोगे? प्रॉफिट को तो बांटोगे। चलिए जी, तो बनाइए बेटा।
ये हो गया आपका पी एन एल एप्रोप्रिएशन। ये इसकी डेबिट साइड हो गई, ये हमारी credit side. Okay, PN appropriation account. Okay, सबसे पहला काम हमारा ये होता है बेटा प्रॉफिट को लिखना। तो प्रॉफिट को लिखेंगे तो यहां पर लिखेंगे क्रेडिट साइड में by profit and loss account के नाम से। और कितना प्रॉफिट हुआ था? पचास हजार। कितना प्रॉफिट हुआ था? ये समझ में आया कि नहीं आया? क्या इंटरेस्ट ऑन capital देना है? क्या इंटरेस्ट ऑन capital देना है? नहीं देना। तो बेटा सीधा सीधा इस प्रॉफिट को ही बांट दें, तो यहां लिख लिए टू प्रॉफिट, और किस किस में बटेगा? ए और बी में। समझ में आ गया क्या? यहां पर आ गया बेटा पचास हजार, तो यहां भी कितना आ जाएगा? पचास हजार। प्रॉफिट भी कितना बचा? पचास हजार। इस पचास हजार को बांट दिया जाएगा किस रेशो में? थ्री रेशो टू में। थ्री रेशो, तो बेटा कितना कितना आ जाएगा? इसका आ जाएगा तीस हजार रुपये और इसका आ जाएगा बीस हजार रुपये। ये आपका प्रॉफिट बट गया। समझ में आया कि नहीं आया? बोलो, क्लियर है? केस नंबर वन क्लियर है या नहीं है? पक्का? केस नंबर टू पे आ जाओ, केस नंबर टू पर आ जाओ। केस नंबर टू देखो बेटा, if partnership deed provides for interest on capital. Okay, इसका क्या मतलब है कि इंटरेस्ट ऑन capital के बारे में लिखा हुआ है, इंटरेस्ट ऑन capital के बारे में, और कितना देना है बेटा? आठ परसेंट पर एनम। कितना देना है? चलो जी देखते हैं। और फर्म को हो गया लॉस, फर्म को क्या हो गया? तो क्या इंटरेस्ट ऑन capital दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा। सिर्फ कब दिया जाता है? जब प्रॉफिट होता है, जब तभी दिया जाएगा, अदरवाइज। बात समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, चलिए जी, इसमें आप एक चीज नोट कर लीजिएगा, इसमें प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन नहीं बनेगा क्योंकि इसमें लाभों का बंटवारा हो ही नहीं रहा। जब लाभों का बंटवारा नहीं हो रहा तो एप्रोप्रिएशन क्यों बनाए? तो यहां पर बनाया जाएगा पी एन एल अकाउंट। कौन सा? चलो जी बेटा मैं साथ में ही बना देता हूं यहां पर। ये हमारा हो गया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये हमारी डेबिट साइड हो गई और ये क्रेडिट साइड। ओके, सबसे पहला काम हमारा क्या होता है बेटा? प्रॉफिट या लॉस को लिखना। तो यहां पर क्या हुआ था? लॉस। क्या हुआ था बेटा? लॉस हुआ था। लॉस को किस साइड लिखेंगे? Debit side. Very good, to losses. और कितना हुआ है लॉस? पचास हजार। कितना हुआ है बेटा लॉस? तो क्या इंटरेस्ट ऑन capital देना है? नहीं देना, खत्म करो यार। लो पचास हजार।
पचास हजार। इस लॉस को ही ट्रांसफर कर दिया जाएगा पार्टनर्स में, है या नहीं है? कौन कौन? ए और पचास हजार को बेटा किस रे, रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? सेम थ्री रेशो टू में। तो बेटा इसका आ जाएगा तीस हजार रुपये और इसका आ जाएगा बीस हजार रुपये। क्लियर है या नहीं है? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? दोनों केस क्लियर है? Case number three, case number three, case number three पर आ जाओ बेटा। If a partnership deed provides for interest on capital at the rate of 8% per annum and the profit for the year are rupees 50,000. क्या कह रहा है बेटा? पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है interest on capital देना है, कितना देना है? 8% पर एनम। और प्रॉफिट कितना हुआ? प्रॉफिट हुआ है, दे सकते हैं। चलो पहले एक बार interest on capital निकाल करके देख ले। तो बेटा एक ही कैपिटल पे इंटरेस्ट लगाया तो एक ही कैपिटल है दो लाख, दो लाख का आठ परसेंट निकाला तो ए को मिलेगा सोलह हजार, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? और बी की कैपिटल एक लाख, एक लाख का आठ परसेंट कितना हो जाएगा? आठ हजार। तो कुल मिलाकर के टोटल interest on capital की बात करें तो चौबीस हजार बनेगा कि नहीं बनेगा? और हमारे पास प्रॉफिट कितना अवेलेबल है? पचास हजार। तो आसानी से दे सकते हैं या नहीं दे सकते? दे सकते हैं या नहीं दे सकते? चलो जी बनाए बेटा केस नंबर थ्री का। अच्छा यहां पर अब मुझे बताओ पीएनएल अकाउंट बनेगा पीएनएल एप्रोप्रिएशन क्या बनेगा? समझ में आ गया क्यों बनेगा पीएनएल एप्रोप्रिएशन? वेरी गुड, ये डेबिट साइड हो गई, ठीक है, पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट बना लिया भाई। चलिए सबसे पहला काम क्या होता है? प्रॉफिट को लिख लेना। प्रॉफिट लिखें by profit and loss account. और कितना प्रॉफिट हुआ है? पचास हजार। कितना प्रॉफिट हुआ है बेटा? अच्छा जी, क्या interest on capital दिया जाएगा? जी सर दिया जाएगा। Interest on capital firm के लिए क्या है? खर्चा। किस साइड लिखेंगे? डेबिट साइड। किस साइड लिखेंगे? लिखो जी टू interest on capital. और दोनों की कैपिटल पे ए और बी, ए की कैपिटल पे इंटरेस्ट है सोलह हजार और बी की पे आठ हजार। कुल मिलाकर के कितना इंटरेस्ट हो गया? चौबीस हजार। है कि नहीं है बेटा? बस हो गया ट्रीटमेंट। इसको क्लोज कीजिए, ये आ जाएगा पचास हजार। यहां भी कितना आ जाएगा? पचास हजार। पचास हजार में से चौबीस हजार माइनस कर दीजिए, बचेगा कितना? छब्बीस हजार। कितना बचेगा बेटा? इस छब्बीस हजार के प्रॉफिट को कौन बांट लेगा? टू प्रॉफिट ए और किस रेशो में? किस रेशो में? थ्री रेशो टू में। थ्री रेशो तो बेटा इसका आ जाएगा पंद्रह हजार छह सौ और इसका आ जाएगा दस हजार चार सौ। समझ में आया कि नहीं आया? बोलिए। ठीक है, कितने केस हो गए? तीन। कितने केस हो गए? चलिए जी अगले पे चलो। Case number four.
If a partnership deed provides for interest on capital at the rate of 8% per annum and the profit for the year are rupees 15,000, कितना है बेटा? अच्छा एक बात बताओ, अभी हमने interest on capital calculate करके देखा था 24,000 बन रहा था टोटल, और हमारे पास प्रॉफिट कितना अवेलेबल है 15,000। इसका मतलब इसने पार्टनरशिप डीड में तो कहा गया कि interest on capital देना है, प्रॉफिट भी हुआ है, लेकिन प्रॉफिट क्या हुआ है बेटा? कम। प्रॉफिट क्या हुआ है तो कितना दे पाएंगे? Up to the extent of profit available, and profit available कितना है 15,000, तो 15,000 को ही डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा पार्टनर्स में, है या नहीं है? चलो जी, तो बेटा यहां पर भी हम क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ही कर रहे हैं ना, तो क्या बनाया जाएगा? पीएनएल। सबसे पहला काम क्या होता है, प्रॉफिट है या नहीं है इसमें, तो लिख दो बेटा by profit and loss account, और कितना प्रॉफिट है 15,000। ठीक है मालिक, ठीक है जी। अच्छा क्या interest on capital दिया जाएगा, दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा ये बताओ? दिया जाएगा भाई, 15,000 तो है ना तुम्हारे पास, दे सकते हो, पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ, लेकिन किस रेशो में दिया जाएगा? अगर प्रोविजन की बात करें तो interest on capital के रेशो में, interest on capital के, चलो interest on capital का रेशो बनाना सिखाता हूं। देखो यहां पर ए, ए का जो interest on capital है वो है 16,000, है या नहीं है? बी का जो interest on capital है वो है 8,000। रेशो की बात करें तो टू रेशो, समझ में आया कि नहीं आया? तो बेटा सिंपल है, इस 15,000 को टू रेशो वन में बांट देंगे। क्लियर? तो यहां लिखिए to interest on capital A और बी। ठीक है जी, किस रेशो में बांटेंगे बेटा? टू रेशो वन में। तो 15,000 को टू रेशो वन में बांटेंगे तो एक का आ जाएगा 10,000 और एक का आ जाएगा 5,000, कुल मिलाकर के हो गया 15,000। ये लो बेटा, समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर? पक्का समझ में आया? चलिए जी नेक्स्ट, लास्ट केस है बेटा, case number fifth. If partnership deed provides for interest on capital at the rate of 8% per annum, partnership deed में लिखा हुआ है बेटा 8% पर एनम के हिसाब से interest on capital दिया जाएगा। इवन if, क्या लिखा हुआ है? Even if it involves the firm in loss and profit for the year are rupees 15,000। इसने कहा कि interest on capital देना है चाहे फर्म को लॉस ही क्यों ना हो जाए। तो इसको बेटा क्या माना गया है? चार्ज। क्या माना गया है रे?
और जो चार्ज वाली चीजें होती हैं उनका ट्रीटमेंट कहाँ करते हैं? पीएनएल। कहाँ करते हैं? तो बेटा आपके मारो मैं पीएनएल एप्रोप्रिएशन बनाऊं या पीएनएल अकाउंट बनाऊं? पीएनएल अकाउंट बनाऊं। ये लो बेटा, ये हमारा हो गया पीएनएल अकाउंट और ये हमारी डेबिट और ये हमारी क्रेडिट साइड। ओके, क्या प्रॉफिट हुआ है? यस सर, प्रॉफिट तो हुआ है। प्रॉफिट हुआ है तो बेटा यहाँ लिख लेते हैं बाई प्रॉफिट। और कितना प्रॉफिट हुआ है? क्या यहाँ मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लिखूंगा? रे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही तो बना रहा हूं, क्या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लिख दूंगा? नहीं, तो बाई प्रॉफिट लिखेंगे। कितना प्रॉफिट हुआ है? पंद्रह हजार। कितना प्रॉफिट हुआ है बेटा? मेरा एक क्वेश्चन है, ये पंद्रह हजार प्रॉफिट की जगह पंद्रह हजार लॉस होता तो क्या होता? बोलो। अगर ये पंद्रह हजार प्रॉफिट की जगह पंद्रह हजार लॉस होता तो क्या इस केस में interest on capital दिया जाता? हम्म, बोलो आप क्या कहते हो? नहीं देना पड़ेगा? हाँ जी बोलो आप शिवम, देना पड़ेगा? नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा? देना पड़ेगा? देना पड़ेगा? देना ही पड़ेगा? देना पड़ेगा? वेरी गुड, शाबाश, देना पड़ेगा भाई, देना पड़ेगा भाई, सही बात है। एक बात बताओ, एक बात बताओ, जब लिखा हुआ है चाहे फर्म को लॉस ही क्यों ना हो जाए फिर भी, तो चाहे प्रॉफिट कम है ज्यादा है, इस बात से हमें कुछ लेना है? प्रॉफिट की जगह लॉस भी होता तो भी हमें कुछ लेना देना, हमें interest on capital देना होता भाई। Let suppose अगर फर्म को लॉस हो जाए तो क्या रेंट पे ना करेगी? करेगी ना। तो रेंट को क्या माना जाता है? चार्ज। वैसे interest on capital को भी क्या मान रहे हैं यहाँ पर? चार्ज। समझ में आ गया? चलो वेरी गुड। तो बेटा interest on capital देना है तो बेटा यहां लिखेंगे टू interest on capital. क्या अब ये देखना है कि पंद्रह हजार ही बटेगा? नहीं, पूरा पूरा दो भाई साहब, ए और बी दोनों को देना है। इसका सोलह हजार बन रहा था, इसका आठ हजार बन रहा था बेटा, कुल मिलाकर के कितना हो गया? चौबीस हजार। अब की बार बेटा ये वाली साइड ज्यादा है, चौबीस हजार यहां, तो लॉस हुआ। लॉस को कौन बांटेगा? कौन कौन? ए और लॉस कितना हुआ बेटा? नौ हजार। नौ हजार का लॉस हुआ ना, इस नौ हजार के लॉस को कौन बांटेगा? ए और बी। किस रेशो में? थ्री रेशो टू में। तो आ जाएगा बेटा पांच हजार चार सौ और तीन हजार छह सौ। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? हम्म, चौबीस हजार लॉस था टोटल खर्चा, पंद्रह हजार हमारे पास प्रॉफिट अवेलेबल है, तो अल्टीमेटली लॉस कितना हुआ? नौ हजार। ठीक है,